इतनी मिसाइल एक साथ गिरेंगी तो क्या होगा? इरान के एक हमले ने एक अक्तूबर को पूरी दुनिया को बदल कर रख दिया है इतनी मिसाइल से एक साथ बचाएगा कौन? इतने बड़े हमले के बाद इसराइल के सामने सबसे बड़ा सवाल ये मिसाइल नहीं बलकि नितन्याहू के सामने इससे भी बड़ा चैलेंज खड़ा हो चुका है दक्षिन लिबनान में शुरू हुआ इसराइल का ग्राउंड ओपरेशन शुरू होने के साथ ही फस चुका है हिस्बुल्ला ने बॉर्डर पार करने वाली इसराइल की कमांडो यूनिट पर बड़ा हमला किया और उसको खदेड दिया मीडिया में ऐसा दावा किया जा रहा है कि इसराइल का ग्राउंड ओपरेशन पहले दिन फेल हो गया है इसमें कोई शक नहीं कि लिबनान इसराइल बॉर्डर पर बड़ी ललाई शुरू हो चुकी है इसबुल्ला को जड़ से खत्म करने वाला उपरेशन इसराइल ने लाँच किया इसका वीडियो भी भीजा लेकिन जब इरान एक अक्तूबर को इसराइल के मिलिटरी बेस पर बिजाइल दाग रहा था तब लिबनान इसराइल बॉर्डर पर एक बहुत ही खतरनाक उपरेशन जारी था इसबुल्ला का दावा है कि उसने इसराइली कमांडो को ओदेसा और कफार किला के इलाके में बड़ी टक कर दी है उसके कैई कमांडो मारे गए हैं कैई घायल हुए हैं पॉइंट ब्लांक रेंज से भी हमले का दावा किया गया है एक तरफ नेतन्याहू का लिबनान के खिलाफ ग्राउंड ऑपरेशन है तो दूसरी तरफ इरान की तरफ से इसराइल पर मिसाइल अटैक इसराइल इस वक्त बहुत ज्यादा प्रेशर में है इसराइल को तहरान को भी जवाब देना है और लिबनान में भी ऑपरेशन करना है नेतन्याहू इस वक्त कैई मोर्चों पर घिर चुके हैं इस खबर से बाइडन बहुत ज़्यादा बेचैन है और आगे इस यूद का अंजाम क्या होगा इसे लेकर मॉस्कों में बैठे वलादमीर पुतिन भी टेंशन में है इस वक्त दुनिया में चार पावर सेंटर तयार हो चुके हैं जो इस युद का फैसला करेंगे वाशिंटन डीसी में वाइट हाूस क्या अमेरिका इसराइल की मदद के लिए डारेक्ट इस युद में पूदेगा इसराइल की राजधानी तेलवीव में क्या फैसला होने वाला है तीसरा शहर इरान की राजधानी तहरान जहां सुप्रीम लीडर अलिखामनेई का वार रूम बड़े फैसले ले सकता है और चौता शहर है रूस की कैपिटल मॉस्को जहां से अब सिर्फ युक्रेन नहीं बल्कि इरान इसराइल के मोर्चे को भी मेसिज पहुँचाया जा सकता है इस वक्त पूरा पश्यमेशिया महयुद के जलते हुए तवे पर बैठा हुआ है नीचे आख सुलग रही है बं मिसाईलों और ड्रोन के हमलों से इस बार ऐसी तबाही की गारंटी दी जा रही है कि तलवीव से लेकर तहरान तक दहशत पहली हुई है एरान के हमले के बाद अफगेंद इसराइल के पाले में और नेतन याहू लगातार मीटिंग करके पूछ रहे हैं कि इरान को कैसे जवाब दिया जाए इस बुल्ला को कैसे खत्म किया जाए इनल कासो दे लीवानों इंसिस्टीमोस एंके ला इंवाश्यों तर्रेस्ट्रे डेवे देटेनर से या कि अनल गान यहां यंवाथ आइं है उए शाया फिर्मेंट लगा लिए टोडों कारीं बेस्ट लगातुक्रों ये वाथा ले मिया में ईस्जाण पार्रोग, आजाफ बीज़шегоतों काश्म में 24 में सितमेर का महीना पाश्यमेश्य में नई आग लेका रया या बcción में हिजबुल्ला चीफ असन असरल्ला को इसराइल ने एरिस्ट्राइक में खत्म कर दिया इसके बाद पहली अक्तूबर को ही इरान ने इसराइल पर हमला कर दिया सवाल है कि क्या इसी महीने अमेरिका और रूस भी इस युद्ध में कूदेंगे और महयुद्ध शुरू हो जाएगा इस वक्त इरान और इसराइल दो कैम्पों में बटे हुए है इसे महाशक्तियों की टककर कहा जा सकता है एक तरफ अमेरिका है तो दूसरी तरफ रूस है और यही दुनिया का सबसे बड़ा खौफ भी है क्योंकि अमेरिका इसराइल के साथ है और रूस इरान के साथ यह चारों ताकत ऐसी है कि इनकी टककर वर्ल्ड वार की वज़े बन सकती है अमेरिका ने इसराइल को गोले बारूट की सप्लाई पिछले कुछ महीनों में तेस किये बंकर बस्टर से लेकर हर तरहां का बम इसराइल को सप्लाई किया गया है लेकिन एक अक्तूबर की रात को इरान के मिसाइल अटाक ने साबित कर दिया कि इसराइल चाहे जिसकी मदद ले जिससे हत्यार ले कोई भी उसकी ढाल बने इरान नसरल्ला से लेकर हानिया सब का बदला, अकेले अपने दम पढ़ ले सकता है अब सब कुछ नेतन्याहू के वार रूम पर निर्भर करता है वो क्या फैसले लेंगे, क्या इसराइल कुछ बड़ा करने की सोच रहा है क्योंकि इसराइल के सामने चुनोती सिर्फ इरान नहीं, बलकि चार मैदान है जहां युद अक्टिव मोड में चल रहा है पहला फ्रंट गजा है जहां इसराइल हमास से लड़ रहा है दूसरा फ्रंट लेबनान है, जहां इसराइल हिस्बुल्ला से लड़ रहा है तीसरा फ्रंट यमन है जहां इसराइल हूती के एड़ों पर बंबारी कर चुका है अब चौता फ्रंट इराक बन सकता है क्योंकि इराक में इरान के समर्तनवाला मिलिशिया गुड हशदल शाबी भी आक्टिव हो गया है जब इरान के मिसाइल इसराइल पर गिर रही थी तब यमन में भी हूती अपनी कुद्स फाइब मिसाइल इसराइल पर फायर कर रहे थे इन गौता इसराइल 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 इसर मोर्चे बढ़ने से इसराइल के ग्राउंड ओपरेशन की काम्याबी पर सवाल उठने लगे हैं एक अक्तूबर की रात इरान के मिसाइल अटैक ने इसराइल के ग्राउंड ओपरेशन को मुश्किल में डाल दिया है अमेरिका को भी खत्रा है कि इसराइल का हाल फिर वर्ष 2000 और 2006 जैसा ना हो अमेरिका पहले भी कह चुका है कि वो नहीं चाहता कि गाजा के अलावा इसराइल किसी दूसरे फ्रेंट पर लड़ने के लिए मजबूर हो जाए इसराइल के लिए मजबूर कर दिया है कि इसराइल के लिए मजबूर कर दिया था यही वजाए कि इसराइल अमेरिका से इस बार भी पूरा बैक अप चाहता है नेतन्याहू लेबनान में घुसकर हिजबुल्ला को कोने कोने से खत्म करना चाहते हैं इसे आप नेतन्याहू का ओपरेशन ओल आउट भी कह सकते हैं लेकिन इससे पहले ही इरान ने कर दी इसराइल पर सर्जिकल मिसाइल स्ट्राइक